नमस्कार, Niti's Cooking में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं बिना एग्स के, बिना माइक्रोवेव के टेस्टी मैंगो सूजी केक। बहुत ही आसान सी रेसिपी है, इसे हम बनाएंगे गैस पर, जिससे हर कोई अपने घर में बना सकता है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है, बहुत ही डिलीशियस ये केक बनता है। एक बार ये रेसिपी आप ट्राई करेंगे तो आपको खुद पता चलेगा कि बच्चे भी इस केक को आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए जल्दी से बनाते हैं मैंगो सूजी केक, नया फ्लेवर टेस्ट कर लेते हैं। तो इस डिलीशियस से मैंगो सूजी केक बनाने के लिए हमें चाहिए ये रवा सूजी, और ये जो बारीक वाली सूजी होती है ना, मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाती है। अगर ये ना मिले तो मोटी वाली सूजी आप ले सकते हैं और इसे ग्राइंडिंग जार में डाल करके थोड़ा चला लीजिए तो ये बारीक हो जाएगी। मैंने दो कप रवा सूजी ले ली है। अब मैं ले रही हूँ एक कप पाउडर्ड शुगर। ये वैसे तो मेरे हिसाब से बहुत सफिशिएंट शुगर है, पर आप थोड़ा सा अच्छा मीठा वाला केक खाना पसंद करते हैं तो डेढ़ कप भी ले सकते हैं। थ्री फोर्थ कप मैंने ऑयल लिया है, बिना फ्लेवर वाला, सिंपल सा जो रिफाइंड ऑयल होता है, ये वो वाला ऑयल है। चलिए अब इन दोनों को मिक्स कर लेते हैं। कोई मेहनत नहीं करनी है आपको, बस हल्का सा मिक्स करना है। अब इसमें एक इंग्रेडिएंट और डाल देते हैं हम, ये है एक कप वार मिल्क। मैंने जिस कप से ऑयल नापा था ना एक्चुअली, उसी से ही मैंने मिल्क नाप लिया, तो ऊपर थोड़ा सा ऑयल आ रहा है। तो एक कप हमने दूध इसमें डाल दिया। एक बार फिर से इसे मिक्स कर लेते हैं ताकि सूजी जो है थोड़ी सी मिक्स हो जाएगी। ये देखिए मैंगो सूजी केक बना रहे हैं, सूजी तो आ चुकी है। अब आएगा मैंगो का पल्प। जो भी बढ़िया कलर वाला मैंगो हो, बिना रेशे वाला, उसका एक कप भर के पल्प ले लीजिए, वो इसमें ऐड कर लीजिए। आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। अगर सर्दियों में ये केक बना रहे हैं ना आप, तो इस तरह का मैंगो क्रश मार्केट में मिलता है, आसानी से आप उसको यूज़ करके भी mango cake बना सकते हैं। मैंगो का कलर जितना अच्छा होगा ना, इस केक का कलर उतना ही बढ़िया आएगा। अगर इतना अच्छा कलर नहीं आ रहा तो थोड़ा सा येलो food कलर मिला सकते हैं। आप मैंगो पल्प डेढ़ कप भी ले सकते हैं, इस केक पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। जैसा मैंने बताया बहुत आसान केक है। ढक करके बस पंद्रह मिनट के लिए इसको छोड़ दीजिए, तब तक हम बाकी के प्रिपरेशंस कर लेते हैं। ये eight inch round cake tin मैंने लिया है, आप कोई से भी शेप का ले सकते हैं। इसे ग्रीस कर लीजिए अच्छे से पहले, उसके बाद इसमें लगा दीजिए नीचे बटर पेपर और ऊपर से फिर से एक बार ग्रीस कर लीजिए ताकि केक हमारा नीचे से बिल्कुल नहीं जलेगा। अब हमें ये केक गैस पर बनाना है, तो मैंने ये बड़ा सा एक पैन ले लिया। आप इसकी जगह भगोना ले सकते हैं, कोई कढ़ाई ले सकते हैं, कोई सी भी जिसमें आपका केक का टिन आ जाए। अब इसमें रख दीजिए ये वायर स्टैंड, कटोरी रख दीजिए या फिर एक गोल रिंग आती है वो भी आप रख सकते हैं। अब इसे ढक करके लो फ्लेम पर 10 मिनट के लिए छोड़ दीजिए ताकि ये पैन बढ़िया से गर्म हो जाए, यानी प्री हीट करना है। 15 मिनट हो चुके हैं, सूजी भी हमारी थोड़ी सी फूल गई है। अब इसमें डाल लीजिए half table spoon vanilla essence, दो बड़े चम्मच मैं डाल रही हूँ यहाँ पर मैदा। इससे हमारे केक का टेक्सचर बहुत ही कमाल का आएगा, केक बिल्कुल भी नहीं बिखरा बिखरा बनेगा। आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। 1.5 टीएसपी मैं डाल रही हूँ बेकिंग पाउडर, यानी एक चम्मच डाल दिया।
आधा चम्मच मैंने ये इसमें और डाल दिया है। चलिए इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। पैन तो हमने चढ़ाई दिया है गैस पर गर्म होने के लिए। आप चाहें तो इस केक को माइक्रोवेव में भी बना सकते हैं। मैं उसके भी आपको ऑप्शन दूंगी कि आपको कैसे इसको माइक्रोवेव में बेक करना है। अब लास्ट में डालेंगे वन टी एस पी वाइट विनेगर। ये वही है विनेगर जिसे हम चाइनीज़ recipes में डालते हैं, सफ़ेद सिरका जिसे बोलते हैं। ये देखिए हमारा केक का बैटर कमाल का तैयार हो चुका है, बहुत ही डिलीशियस लग रहा है, खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। अब इसे ट्रांसफ़र कर दीजिए हमारे ग्रीस किए हुए केक टिन में। कंसिस्टेंसी आप देख लीजिए कि किस तरह की दिख रही है, ये रिबन कंसिस्टेंसी दिख रही है इसकी, पकौड़े जैसा जो होता है ना गोल, बिल्कुल वैसा। अब आपको लग रहा है ना ये केक बनाना कितना आसान है, कोई आपको खास मेहनत नहीं करनी। ऊपर से थोड़ा सा स्मूथ कर लीजिए, थोड़ा सा टैप कर लीजिए, जो आम हमारे जो प्रोसेस होता है केक बनाने का, थोड़ा सा गार्निश कर लीजिए बादाम से। चलिए देखते हैं, पैन हमारा गर्म हो चुका है। अब इसे केयरफुली खोलते हैं और इसमें रख देंगे ये केक। ध्यान से, पैन बहुत गर्म है, हाथ ना जल जाए। अब एक काम और कर लीजिए, इसमें जो ये छोटा सा होल होता है इसको आप एल्यूमिनियम फॉइल से कवर कर दीजिए ताकि कुकिंग हमारी कंटिन्यू चलती रहेगी। लो फ्लेम पर कम से कम 60 मिनट इसको लगेंगे ही सही, इसलिए निश्चिंत होकर दूसरे काम में लग जाइए। जैसा मैंने बताया था केक बहुत आसान है, माइक्रोवेव में आप इसे बना सकते हैं। प्री हीट किए हुए माइक्रोवेव में कन्वेक्शन मोड पर 170 डिग्री सेंटीग्रेड पर 40 से 45 मिनट के लिए। तो लीजिए हमारा केक बेक हो चुका है, आसपास से आपको दिख रहा है ये ब्राउनिंग से दिखाई दे रही है, माइक्रोवेव में ऊपर से भी ब्राउन हो जाता है। अब इसे हम चेक कर लेते हैं कुक हो गया है कि नहीं। एक डालिए टूथपिक और ये क्लीन बिल्कुल बाहर आ गई है, तो केक भी बाहर आएगा। बहुत ही अच्छा लग रहा है मुझे, ये बिल्कुल परफेक्ट हमारी बेकिंग हुई है इसकी। अगर टूथपिक पे थोड़ा सा केक लगा हुआ बाहर आता है तो फिर से थोड़ी सी देर के लिए और बेक कर लीजिए। देखिए बढ़िया से कुकिंग हो चुकी है, स्पॉन्जी भी लग रहा है मुझे ये बहुत। थोड़ा सा इसके हम एजेस को इस तरह से नाइफ से लूज़ कर लेते हैं। अब इस पर रखिए ये प्लेट और ये देखिए ये उल्टा कर दिया हमने इसको, आसानी से केक बाहर निकल के आएगा। कुछ एफर्ट्स नहीं करने, हल्का सा टैप किया और ये लीजिए हमारा कमाल का मैंगो सूजी केक बनकर तैयार हो चुका है। देखिए केक टिन में देखिए कितना स्मूथ है, कहीं से जला नहीं है। और ये देखिए बटर पेपर मैं निकाल के दिखा रही हूँ आपको। ओ हो हो, कमाल का केक बना है, कोई बिलीव नहीं करेगा कि ये सूजी का केक है। ये लीजिए मैंने इसको सीधा भी कर दिया है ना। देखिए कितनी आसान सी रेसिपी और मैंगो का केक सबको पसंद आएगा। आप चाहें तो मैदा से भी इसको बना सकते हैं, मैंने इसे सूजी से बनाया है। आप देखिए मैं इसको कट कर रही हूँ, उससे पता चल रहा होगा कि ये कितना स्पॉन्जी बना है। तो लीजिए मैंने एक पीस कट कर लिया इसमें से और ये देखिए फ्रेंड्स, वाओ कमाल का मैंगो सूजी केक बना है, इतना बढ़िया स्पॉन्जी दिख रहा है। ये देखिए अंदर से भी आप देखिए मैंने एक पीस निकाला इसका, कितना गजब का लग रहा है ना। आप ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिए, बहुत ही कमाल का केक होता है और बहुत ही इजी रेसिपी है। और स्पॉन्ज देखिए हमारे केक का, ये देखिए फ्रेंड्स कितना स्पॉन्जी बना है। आम का सीज़न चला जाए उससे पहले ये mango cake घर में ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही ईजी और बहुत ही हेल्दी है। वीडियो अच्छा लगा है तो दूसरों तक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मेरी ये रेसिपी मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल प्रेस करके ऑल पर क्लिक कीजिए ताकि इसी तरह की recipes आपको देखने को मिलती रहेंगी, नोटिफिकेशन भी। Bye bye.